हेलो दोस्तों, हमारे channel V S online tips में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। छत्तीसगढ़ में पोस्ट मैट्रिक की स्कॉलरशिप पे अगर आप फॉर्म अप्लाई नहीं किए हैं तो फ्रेंड्स आपके लिए यह काफ़ी गुड न्यूज़ है, क्योंकि फ्रेंड्स आपको बता दूं कि फॉर्म अप्लाई करने का जो Last date है उसमें जो है बढ़ोतरी कर दी गई है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को पता ही है कि एक नवंबर से छत्तीसगढ़ पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप फॉर्म का ऑनलाइन पोर्टल ओपन हुआ था, जिसका Last date तीस नवंबर तक रखा गया। लेकिन फ्रेंड्स बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट थे जिन्होंने फॉर्म अप्लाई अभी तक नहीं किया था, क्योंकि बहुत सारे लोगों का डॉक्यूमेंट्स इनकम्प्लीट। सो फ्रेंड्स ऐसे स्टूडेंट के लिए यहाँ पर डेट एक्सटेंड किया गया है। तो चलिए सो फ्रेंड्स इस वीडियो में आपको पूरा इन्फॉर्मेशन पता चल जाएगा कि Last date कब है। इसके साथ ही फ्रेंड्स साइट में एक और अपडेट किया गया है, अगर आपका आधार कार्ड डाले हैं, अगर आपका आधार का केवाईसी फेल्ड हो जाता है तो आपको फिर से एक बार चांस दिया जा रहा है कि आपको जो है आधार को सही सही वेरीफाई करा लेना है। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स सबसे पहले आप अपने मोबाइल की क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद फ्रेंड्स आपको सर्च टिप पर आना है। आने के बाद यहाँ पर आपको CG post matric scholarship ये लिखना है। cg post matric scholarship लिखने के बाद फ्रेंड्स आपको सर्च के बटन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद हमारे सामने इस प्रकार से एक नया जो है पेज ओपन हो जाता है। आपको फ्रेंड्स थोड़ा सा नीचे आना होगा। आपको एक पहला वेबसाइट देखिएगा post matric scholarship dot C G dot N I C dot in. यहाँ पर फ्रेंड्स आपको post matric scholarship portal Chhattisgarh लिखा हुआ आ जाएगा। आपको फ्रेंड्स यहाँ पर क्लिक कर देना है। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हमारे सामने इस प्रकार से छत्तीसगढ़ पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाता है। कुछ इस प्रकार से आपको इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। फ्रेंड्स आपको जो है नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर कुछ जो है इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन यानी नोटिस दिया हुआ है। फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर बताया गया है कि ऑनलाइन स्कॉलरशिप एप्लीकेशन जो भी छत्तीसगढ़ में जो है स्टूडेंट स्टडी कर रहे हैं उसके लिए फ्रेंड्स यहाँ पर एक ग्यारह दो हज़ार इक्कीस से जो है ऑनलाइन पोर्टल ओपन किया गया था, जो फ्रेंड्स आपका जो है तीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस तक जो है डेट रखा गया था। लेकिन फ्रेंड्स बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट थे जिनके पास जो है डॉक्यूमेंट्स नहीं था, या बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट थे जिनका अभी तक एडमिशन का प्रोसेस चल रहा है, या किन्हीं कैंडिडेट का रिजल्ट नहीं आया था। उस कंडीशन पे फ्रेंड्स यहाँ पर देख सकते हैं आपको पंद्रह बारह दो हज़ार इक्कीस तक यहाँ पर डेट को बढ़ाया गया है। आप पंद्रह दिसंबर तक ऑनलाइन पोर्टल पे जो है आपका स्कॉलरशिप का फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स यह जो है इंस्ट्रक्शन यहाँ पर जो है आपकी वेबसाइट पर अपडेट कर दिया गया है। उससे पहले फ्रेंड्स एक नोटिस आया था, तो चलिए उस नोटिस के बारे में हम पूरा डिटेल्स देख लेते हैं। फ्रेंड्स आप यह नोटिस देख सकते हैं जो सत्ताईस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को जारी किया गया था। कार्यालय आयुक्त आदिम जाति तथा अनुसूचित जाति विकास जो विभाग है उसके तहत यह जो है नोटिस जारी किया गया है। इसमें बताया गया है कि फ्रेंड्स तिथि में वृद्धि सूचना प्रकाशन हेतु यह नोटिस जारी किया गया है। फ्रेंड्स यहाँ पर बताया गया है कि वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस में जो अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति और अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए ऑनलाइन पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति के हेतु विज्ञापन यह दिया गया है। फ्रेंड्स यहाँ पर S C एसटी और ओबीसी कैंडिडेट के लिए जो ऑनलाइन पोर्टल जो है ओपन कर दिया गया था। फ्रेंड्स, इस नोटिस में बताया गया है कि छत्तीसगढ़ राज्य में संचालित होने वाले जितने भी जो गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर के कॉलेजेस हैं, चाहे वो इंजीनियरिंग कॉलेज हो, मेडिकल कॉलेज हो, नर्सिंग कॉलेज हो या पॉलीटेक्निक कॉलेज हो या आईटीआई कॉलेज हो, सभी जो कॉलेज हैं फ्रेंड्स यहाँ पर जो है जितने भी जो रेगुलर स्टूडेंट वहाँ पर स्टडी कर रहे हैं जो एसटी, एससी और ओबीसी कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं, उसका फ्रेंड्स यहाँ पर ऑनलाइन के माध्यम से जो है पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति के लिए फॉर्म का जो सबमिट कराया जा रहा था, उसका फ्रेंड्स बहुत सारे जो है कैंडिडेट ने अभी तक जो है फॉर्म सबमिट कर लिए हैं, लेकिन बहुत सारे कैंडिडेट जो है डॉक्यूमेंट्स का इशू हो रहा था, यानी बहुत सारे कैंडिडेट के पास डॉक्यूमेंट्स नहीं बन पा रहा था। आप सभी को पता है कि इसमें जो है इनकम सर्टिफिकेट की ज़रूरत पड़ती है, बहुत सारे कैंडिडेट को इनकम सर्टिफिकेट नहीं था, बहुत सारे कैंडिडेट का जो है कास्ट और रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट ना होने के कारण जो है फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाए थे। या फ्रेंड बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका अभी तक रिजल्ट जारी नहीं हुआ था, या जैसे बीएड के फर्स्ट ईयर में अभी तक एडमिशन का प्रोसेस चल रहा है, तो ऐसे जो कैंडिडेट के लिए यह जो डेट को एक्सटेंड किया गया, यानी डेट में बढ़ोतरी की गई है। फ्रेंड्स नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप डेट देख सकते हैं, विद्यार्थी द्वारा ऑनलाइन आवेदन भरने की या नवीनीकरण करने की जो डेट है वह एक बारह दो हज़ार इक्कीस से फ्रेंड्स पंद्रह बारह दो हज़ार इक्कीस तक आप फिर से जो है ऑनलाइन पोर्टल जो है पर फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर लॉक करने की जो डेट है वह एक बारह दो हज़ार इक्कीस से बाईस बारह दो हज़ार इक्कीस तक रखा गया है। वहीं फ्रेंड्स यहाँ पर कॉलेज का जो प्रोसेस है वह जो है यहाँ पर जो है आपका सेक्शन ऑर्डर लॉक करने का जो डेट है एक बारह दो हज़ार इक्कीस यहाँ सर सत्ताईस बारह दो हज़ार इक्कीस तक रखा गया है। वहीं फ्रेंड्स यहाँ पर जो है कॉलेज के लिए जो डेट है इकतीस बारह दो हज़ार इक्कीस तक आपको सभी काम यहाँ कंप्लीट कराया जाएगा। फ्रेंड्स नीचे बताया गया है कि जो भी डेट है उसके अकॉर्डिंग अगर काम नहीं होता है तो उसका जिम्मेदारी छात्र की होगी और जो है सभी इंस्टीट्यूट की होगी। सो फ्रेंड्स आपको यह जो डेट दिया गया है उसके अकॉर्डिंग आपको फॉर्म भर के सबमिट कर देना है। साथ ही friends CG post matric scholarship के पोर्टल पर एक और बड़ा अपडेट आया हुआ है। अगर फ्रेंड्स आपने फॉर्म सबमिट कर लिया है, अगर आपका ई के वाई सी पेंडिंग बता रहा है या फेल्ड बता रहा है, तो आपको फ्रेंड्स यहाँ पर ई के वाई सी कराना पड़ेगा। सो फ्रेंड्स आपको ई के वाई सी कैसे कराना है उस बारे में नेक्स्ट वीडियो आ जाएगी। सो फ्रेंड्स और ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।